Hello everyone, welcome to learneasymathsandartsclasses. आज इस video में मैं आपको Simple Interest की एक्सरसाइज 5a के रिमेनिंग क्वेश्चंस कराऊंगा। In the previous video I explain you up to question number 15। अगर आपने वो video नहीं देखी है तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। So today will start from question number 16। 16 question में क्या कहा है, rupees 41.75 was paid as interest. क्या बोला इन्होंने, इतने रुपए पे किए गए हैं, लौटाए गए हैं एज interest. एज interest मतलब interest की तरह दिए गए थे। That means ये किसकी वैल्यू है, आई की वैल्यू। कितने rupees, 41.75 on 835 rupees. ये वाली मनी ब्याज के तौर पे दी गई थी इतने रुपए पर, यानी ये जो था ये कौन है, ये उधार है, ऑन वाला। ऑन वाला वैल्यू क्या होती है, Principal. ये Principal है कितना, जिसमें ऑन वर्ड आ जाता है वो क्या होता है, Principal. तो वो कह रहा है इतनी रकम पे इतने रुपए ब्याज दिए गए थे, यानी ये उधार वाली रकम है जिसके ऊपर ब्याज लगी थी कितने रुपीस की, 41.75 की। At six whole one upon four percent, percentage वाला Rate होता है, तो आर की वैल्यू आपको क्या दी है, इसको हम मिक्स को बदल लेते हैं तो 25/4% per annum. If the date of lending was 5 January 2009, आपसे कहा गया है डेट ऑफ लैंडिंग जिस तारीख में उधार लिया गया था वो तारीख 5 जनवरी 2009 है। Find the date up to which interest was paid. आपको बताना है ये जो interest 41.75 रुपीज़ दिए थे ये कौन सी तारीख में दिए थे। उधार लिया था 5 जनवरी 2009 को, और कब तक ये उधार लौटाया गया था, ये जो ब्याज दी थी कौन सी तारीख को दी गई थी, तो वो Time पूछ रहा है। तो आपको Time find करना है। तो अगर आपको Time find करना है तो Time का फार्मूला आप लिखोगे। Time का फार्मूला क्या होता है, 100 इंटू आई तो न्यूमरेटर में लेते हैं, चाहे पी का फार्मूला हो चाहे आर का चाहे टी का, न्यूमरेटर तो 100 इंटू आई आता है। अब ये टी का फार्मूला है तो तीन चीज़ होती हैं, पी आर एंड टी। तो जो दो चीज़ बची हुई हैं पी और आर वो डिनोमिनेटर में आ जाएंगी। तो Time का फार्मूला हो गया 100 into I upon P into R. अब आप इनमें वैल्यूज़ पुट करोगे, 100 into I for interest that is 41.75 upon Principal क्या है 835 इंटू Rate क्या है 25/4। अब ये डेसिमल है, सबसे पहले तो आप डेसिमल अगर हटाओगे तो डेसिमल के राइट हैंड पे दो डिजिट्स हैं, तो आप यहाँ पर दो ज़ीरो ऐड कर सकते हो, या तो यहाँ लिख लो या अलग से लिख दो, चाहो तो आप 100 पॉइंट हटा के क्या करो 100 लगा दो, और ये 100 और ये 100 कट जाएंगे। अब आपका जो बचा न्यूमरेटर में तो बचा 41 पॉइंट तो हटा चुके हैं, तो four thousand one hundred seventy five upon में क्या है, एट थर्टी फाइव है इंटू ट्वेंटी फाइव है। ये जो अपॉन फोर है ये ऊपर आ जाएगा, तो यहाँ मल्टीप्लाई रेसिप्रोकल कर देते हैं तो फोर ऊपर आ जाता है। अब ट्वेंटी फाइव के टेबल से फोर वन सेवन फाइव पूरा पूरा कट जाएगा। अगर आप इन्हें रफ में डिवाइड करोगे फोर वन सेवन फाइव को ट्वेंटी फाइव के टेबल से, तो ये पूरा पूरा कंप्लीटली कट हो जाएगा। अगर आपको कंप्लीटली कट नहीं करना तो आप पहले फाइव के टेबल से कट कर लेना। मैं पूरा कंप्लीटली कट कर रहा हूँ, आप रफ में इन्हें डिवाइड कर लेना, तो वन सिक्सटी सेवन आ जाएगा। ट्वेंटी फाइव वन जा ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव के टेबल में ये कितनी बार आएगा, वन सिक्सटी सेवन बार। अब ये है वन सिक्सटी सेवन और वन सिक्सटी सेवन फाइव जा अगर आप करो, वन सिक्सटी सेवन फाइव जा होता है एट थर्टी फाइव, तो वन सिक्सटी सेवन वन जा one sixty seven, one sixty seven five जा, ये भी कट गए दोनों। तो फाइनली हमारा जो बच रहा है वो बच रहा है फोर अपॉन फाइव। ये कौन आया, ये Time आया। तो Time किस में आया, ईयर्स में। ईयर्स हैं ये अपॉन में, फ्रैक्शन में तो अच्छा नहीं दिख रहा, फ्रैक्शन में नहीं होना चाहिए ईयर्स, सिंपल होना चाहिए, दो साल, दस साल, पंद्रह साल, ये तो फ्रैक्शन में है। तो हम क्या करते हैं, हम यहाँ मल्टीप्लाई बाय वन ईयर में कितने मंथ होते हैं, ट्वेल्व मंथ होते हैं ना, तो हम इसे मल्टीप्लाई बाय ट्वेल्व करें ताकि ये मंथ में हो जाए। तो हम यहाँ Time को फोर अपॉन फाइव जो आया था मल्टीप्लाई बाय ट्वेल्व कर रहे हैं और ईयर से कन्वर्ट करके किस में कर रहे हैं, मंथ में कर रहे हैं। ट्वेल्व फोर जा क्या होता है, forty eight upon five months. ये भी अभी कैंसिल नहीं हो सकते, तो ये भी फ्रैक्शन आ रहा है। जैसे यहाँ ईयर्स फ्रैक्शन में आया था ना, वैसे ही ये फ्रैक्शन में आ रहा है। आप इसे मिक्स्ड में कर सकते हो, ये वाला तो मिक्स्ड में हो नहीं रहा था, बट इसे हम मिक्स्ड में कर सकते हैं। फाइव नाइन जा forty five, remainder three upon five, nine whole three upon five months. इसका मतलब हो गया, ये जो यहाँ पर ना मिक्स्ड फ्रैक्शन को आप अलग अलग लिखोगे, होल इंटीजर वाला पार्ट अलग और फ्रैक्शनल पार्ट अलग, इसको बोलते हैं इंटीग्रल पार्ट, और जो अपॉन वाला होता है वो बोलते हैं फ्रैक्शनल पार्ट, और पूरे को कंबाइंड करके क्या बोलते हैं, होल मिक्स्ड फ्रैक्शन। इस पूरे को क्या बोलते हैं, मिक्स्ड फ्रैक्शन बोलते हैं। ये इंटीग्रल पार्ट है, तो इंटीजर वाला पार्ट जो हो गया वो तो मंथ होगा, ठीक। और जो फ्रैक्शन वाला पार्ट है थ्री अपॉन फाइव, इसमें आप मल्टीप्लाई बाय थर्टी कर दो ताकि ये जो मंथ है वो अब किस में कन्वर्ट हो जाए, डेज में। ये जो फ्रैक्शन वाला मंथ था ये फ्रैक्शन में आ रहा था, तो फ्रैक्शन में बदलने के लिए, फ्रैक्शन को बदलने के लिए ये जो मंथ है, मंथ को हटा के क्या करना पड़ेगा, डेज करना पड़ेगा। तो नॉर्मली जो है हम कंसिडर क्या करते हैं कि एक महीने में तीस दिन होते हैं। वैसे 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 जो है कुछ मंथ थर्टी वन डेज़ के भी होते हैं, कुछ मंथ जो है थर्टी के होते हैं, और एक फेब जो होता है वो ट्वेंटी एट का होता है। लेकिन कॉमनली जो है ना हम ऑन एवरेज हर महीने को कितने डेज़ का कंसिडर करके चलते हैं, थर्टी डेज़ का। तो हमने यहाँ मंथ को डेज़ में कन्वर्ट करने के लिए मल्टीप्लाई बाय थर्टी करा। अब फाइव सिक्स जा थर्टी, तो ये आ जाता है Time नाइन मंथ और सिक्स थ्री जा करेंगे तो सिक्स थ्री जा हो जाएगा एटीन डेज। तो ये आ गया आपका नाइन मंथ एटीन डेज। क्या समय। डेट ऑफ लैंडिंग पे आ जाओ अब। डेट ऑफ लैंडिंग मतलब जिसमें उधार लिया था वो क्या तारीख थी, पाँच जनवरी। पाँच जनवरी को उधार लिया गया था और ब्याज कब लौटाई गई थी, नौ महीने अट्ठारह दिनों बाद, इतने समय बाद लौटाया गया था। तो नौ महीने बाद कौन सा मंथ होगा, ये जनवरी है। जनवरी के आगे आप नौ महीने ऐड कर दो। अगर आप जनवरी में नौ महीने ऐड कर दोगे ना, जनवरी के आगे नाइन मंथ काउंट करोगे तो जनवरी के बाद फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर। तो जब नौ महीने ऐड करोगे, ये वाले नौ महीने, तो डेट ऑफ लैंडिंग लिखते हैं पहले तो हम यहाँ। डेट ऑफ लैंडिंग जो थी वो पाँच जनवरी दो हज़ार नौ थी, ठीक है। और इन्होंने पूछा क्या है, date up to which interest was paid, ये भी लिख दो, date on which interest was paid, वो तारीख जिसमें इंटरेस्ट पे किया गया था, ठीक है। तो अभी हमने सिर्फ नौ महीने को ऐड करा इसमें, तो नौ महीने में जनवरी से बदल के कौन सा महीना शुरू हो जाएगा, अक्टूबर। मैंने अभी आपको बताया ना, नौ महीने हैं तो नौ महीने जनवरी के आगे नौ मंथ ऐड कर दो तो अक्टूबर बैठता है। अब तारीख की बात करें, ये अट्ठारह दिन है और तारीख कौन सी थी, पाँच जनवरी, जनवरी का पाँचवा दिन था। और जो लोन उतारा गया था, ब्याज दी गई थी, वो नौ महीने अट्ठारह दिन बाद, ये अट्ठारह दिन अभी बाकी हैं, नौ महीने तो हमने जोड़ दिए, तो जनवरी से क्या बन गया, अक्टूबर। अभी अट्ठारह दिन और बाकी हैं, तो अट्ठारह दिन और बाकी हैं, तो ये जो है पाँच जनवरी थी उधार ली गई थी। जिस तारीख में उधार लिया जाता है वो दिन नहीं गिना जाता, वो ब्याज जो लगनी शुरू होती है ना वो अगले दिन से लगती है। पाँच जनवरी को अगर आपने उधार लिया था तो ब्याज कब से लगेगी, सिक्स्थ डे से लगेगी, छठे दिन से। छठे दिन से इंटरेस्ट काउंट होने लग जाएगा। तो छठे दिन में ये जो अट्ठारह दिन बच रहे हैं, हमने जो ब्याज लौटाई थी वो नौ महीने अट्ठारह दिनों में लौटाई थी, तो नौ महीने जोड़ने के बाद जनवरी से क्या बन गया, अक्टूबर। अब बचे ये अट्ठारह दिन, तो ये अट्ठारह दिन और जोड़ने हैं, तो छः तारीख से शुरू करेंगे और अट्ठारह दिन जोड़ेंगे, तो सिक्स में सिक्स्थ डेट थी, तो सिक्स में जब एटीन जोड़ेंगे तो कितने हो जाएंगे, चौबीस। यानी कि पाँच जनवरी से बदल के तारीख जो हो गई थी अट्ठारह दिन जोड़ने के बाद वो चौबीस तारीख हो गई थी। नौ महीने जोड़ने के बाद जनवरी का क्या बन गया था, अक्टूबर, यानी डेट जिसमें इंटरेस्ट पे किया गया था वो क्या थी, चौबीस अक्टूबर दो हज़ार नौ। तो ये हो गया आपका फाइनल आंसर क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन का। अब आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे।
Question number 17, on what sum of money, on what, what आ गया ना, what means आपसे पूछ रहा है, क्या पूछ रहा है, सम ऑफ मनी। तो आप जानते हैं कि सम ऑफ मनी क्या होती है, प्रिंसिपल होती है। तो वो आपसे पूछ रहा है कि प्रिंसिपल क्या होगा, आप बताएं। इंटरेस्ट का जो Rate है 5% है, परसेंट वाला Rate ऑफ इंटरेस्ट होता है, तो यहाँ लिख देते हैं 5%। 4 ईयर्स, Time क्या है, 4 ईयर्स। वो पूछ रहा है प्रिंसिपल क्या होगा, Rate ऑफ इंटरेस्ट 5% है, Time 4 ईयर है, will be same as that on. इन्होंने बोला इंटरेस्ट, यहां से देखो इंटरेस्ट, इन्हें नहीं पढ़ना, क्यों नहीं पढ़ना, क्योंकि इनको हमने आइडेंटिफाई करके ऑलरेडी यहां लिख दिया। वो कह रहा है interest will be same as, एक दूसरी कंडीशन आ गई, तो यहाँ बीच में लाइन खींच लेते हैं, ऑन आ गया, ऑन वाला क्या होता है, प्रिंसिपल होता है, तो प्रिंसिपल क्या है 2500। ये दो अलग अलग कंडीशन है। देखो यहाँ पर पूछा था what sum of money, what sum of money का मतलब प्रिंसिपल पूछ रहा था, तो यहाँ पे प्रिंसिपल दे भी दिया, तो आप सोचेंगे कि भाई ये प्रिंसिपल पूछ रहा है तो फिर यहाँ क्यों दिया, वो अलग कंडीशन है, ये अलग कंडीशन है, ठीक है। ये फर्स्ट केस है, फर्स्ट केस में प्रिंसिपल हमें मालूम नहीं है, और जो सेकंड केस है उसमें प्रिंसिपल उन्होंने बता दिया, Rate ऑफ इंटरेस्ट वो भी बता दिया 3%, Time भी बता दिया 6 साल, ठीक है ना। तो दो दो कंडीशंस हैं, पहले वाले में प्रिंसिपल नहीं पता, Rate बताया, Time पता है। तो यहाँ पर हम बनाते हैं इंटरेस्ट, आई वन से डिनोट कर देते हैं, ये पहला वाला है इंटरेस्ट। फॉर्मूला क्या होता है, P into R into T upon hundred. Value डालेंगे, प्रिंसिपल तो है नहीं, Rate 5%, Time 4 साल अपॉन 100, तो ये हो जाएगा ट्वेंटी पी अपॉन हंड्रेड। किसका आंसर आया ये, इंटरेस्ट फर्स्ट कंडीशन में। अब सेकंड वाले की बात करते हैं, आई टू बनाते हैं। आई टू का फार्मूला वही है, P into R into T upon hundred. Principal की बात करें two five double zero, rate की बात करें 3, Time की बात करें 6 ईयर अपॉन 100। ये दो ज़ीरो नीचे और दो ज़ीरो ऊपर कट जाएंगी, इनकी आप मल्टीप्लाई करोगे 25 इंटू थ्री करेंगे तो 25 थ्री जा 75 होता है, फिर 75 की हम 6 से करेंगे तो आंसर आ जाएगा 450 रुपीज़। इनको भी कट कर लेते हैं, अगर आप इन्हें कट करोगे 25 जा 100, 21 जा, तो ये आ रहा है वन पी अपॉन फाइव। ये आई टू आया और ये आई वन आया। अब क्वेश्चन पढ़ लो, क्वेश्चन क्या था, क्वेश्चन था interest will be same as interest on this condition. वो कह रहा है इंटरेस्ट सेम होगा दोनों कंडीशंस में, दो दो केस थे ना, क्वेश्चन में दो दो केस दिए हुए थे, Rate ऑफ इंटरेस्ट भी बदला हुआ था, Time भी बदला हुआ था। तो फर्स्ट वाली कंडीशन में जो इंटरेस्ट है वो सेम है सेकंड वाली कंडीशन के, ऐसा क्वेश्चन ने कहा। That means हम यहाँ लिखेंगे अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन, क्वेश्चन के मुताबिक इंटरेस्ट फर्स्ट वाला और इंटरेस्ट सेकंड वाला बराबर है, सेम वर्ड है ना, तो सेम का मतलब इक्वल। तो I one में क्या लिखोगे, one P upon five equal I two में क्या लिखोगे, फोर हंड्रेड फिफ्टी। ये जो डिवाइड वाला फाइव है ये इधर आ जाएगा, तो डिवाइड वाला फाइव इधर आके मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो फोर फिफ्टी मल्टीप्लाई फाइव। ये जो वन इंटू पी है, वन मल्टीप्लाई पी क्या होता है, पी ही होता है, वन की किसी से भी मल्टीप्लाई करो वही आएगा। अब आपको फोर फिफ्टी इंटू फाइव करना है, तो फोर फिफ्टी फाइव आ जाएगा टू टू फाइव जीरो रुपीज़। तो फाइनली यहाँ पर जो सेवनटीन क्वेश्चन का आंसर आया वो आ गया आपका टू थाउजेंड टू हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़। तो इस तरह से आप ये क्वेश्चन नंबर सेवनटीन करेंगे। अब देखिए next question, question number eighteen. A money lender income decrease by rupees sixty. Money lender, money lender कौन होता है? वो पर्सन जो किसी अदर पर्सन को उधार बांटता है, उसको हम मनी लेंडर बोलते हैं, ठीक है ना। तो वो कह रहा है जो मनी लेंडर की इनकम थी, अब जो पर्सन उधार बांटता है ब्याज पे, उसकी कमाई क्या होती है? उसकी कमाई तो ब्याज वाली होती है ना। सपोज करो आप मनी लेंडर हो, आप ना लोगों को उधार बांट रहे हो, आपने दस हज़ार रुपये दिए, ठीक है, किसको? किसी एक सेकंड पर्सन को आपने दस हज़ार रुपये उधार दिए। दो साल बाद, आफ्टर टू इयर्स, दो साल बाद वही सेकंड वाला पर्सन आपको आपके वाले पैसे भी देगा, दस हज़ार जो उसने लिए थे, प्लस ब्याज भी देगा, एक्स्ट्रा पैसा। तो सपोज करो दस हज़ार पे उसने पाँच हज़ार रुपये ब्याज दे दिए, तो आपकी कमाई क्या हुई? आपकी जो इनकम हो गई ना, योर्स इनकम, आपकी जो इनकम है, कमाई, वो दस हज़ार नहीं है, ये तो आपके ही पैसे थे और आपको वापस मिल गए, तो ये कोई कमाई थोड़ी हुई। कमाई आपकी क्या होती है? कमाई तो आपकी ब्याज होती है, जो एक्स्ट्रा पैसा वो सेकंड पर्सन आपको दे रहा है। यानी ये जो इनकम है, ये इनकम का मतलब क्या है? इंटरेस्ट। हमारी कमाई क्या है? ब्याज वाले पैसे ही हमारी इनकम है। जो हमने पैसे उसे उधार बांटे थे वो हमें मिल गए, तो वो हमारी कमाई नहीं है, वो तो हमारे ही पैसे थे और हमें मिल गए, तो वो कोई इनकम थोड़ी हुई, ठीक है ना। तो वो कह रहा है मनी लेंडर की जो इंटरेस्ट था, इनकम मतलब इंटरेस्ट था, वो कम हो गया साठ रुपये। क्यों हुआ कम? क्योंकि टर्म्स एंड कंडीशन बदली हुई थी, क्योंकि Rate ऑफ इंटरेस्ट ड्रॉप, ब्याज का जो Rate था वो आठ परसेंट से घट के ये रह गया। यानी फर्स्ट वाले केस में दो केस हैं, फर्स्ट केस जब उसको इंटरेस्ट ज़्यादा मिल रहा था और सेकंड केस उसकी कमाई घट गई, मतलब उसको इंटरेस्ट कम मिला। क्यों मिला कम? क्योंकि पहले में Rate ऑफ इंटरेस्ट आठ परसेंट था, ब्याज की जो दर थी वो आठ परसेंट, और दूसरे वाले केस में seven whole three upon four percent थी, यानी कि thirty one upon four percent.
ब्याज पहले ज़्यादा था परसेंटेज में और अब कम था, इसलिए उसकी कमाई घट गई। ठीक है, व्हाट वाज his principal, आपसे पूछा गया है कि आप प्रिंसिपल बताओ। प्रिंसिपल मान लेते हैं क्या था, एक्स, तो इसमें भी प्रिंसिपल एक्स ही लिया जाएगा। ऐसा क्यों? क्योंकि जो चीज़ बदली थी वो रेट बदला था, ब्याज का रेट बदलने के कारण जो कमाई थी वो घट गई थी, बाकी कोई चेंज नहीं हुआ। उधार कितना बांटा, एक्स, तो बाद में भी उधार कितना बांटा, एक्स। बस पहले जो ब्याज पे लग रही थी, उधार पे ब्याज, वो आठ परसेंट लग रही थी, बाद में लगी थी कम, इकतीस अपॉन चार परसेंट। कितने समय के लिए, कहीं पे Time लिखा है? अगर आप यहाँ पढ़ोगे कहीं पे भी Time नहीं लिखा, that means ये जो है ना, यहाँ पर हम एक साल के लिए लेके चलेंगे। Time क्या लेंगे दोनों में, एक साल। एनम की बात चल रही है ना, पर एनम मतलब हर साल, तो हम दो साल भी लेके कर सकते हैं, तीन साल भी लेके कर सकते हैं, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। आप Time लोगे तो सेम लोगे, बस कहने का मतलब यह है कि अगर यहाँ वन ले रहे हो तो वहाँ भी वन लोगे, अगर यहाँ दो साल का ब्याज लोगे तो फिर वहाँ भी दो साल का ही लेना है, क्योंकि हम जो है कंपैरिजन कर रहे हैं, तो कंपैरिजन में सेम चीज़ ली जाती है। बस चेंज क्या हुआ था, चेंज हुआ था रेट में, रेट आठ परसेंट से घट के सात होल तीन अपॉन चार परसेंट रह गया था, जिसके कारण ब्याज कम हो गई थी। तो हम ब्याज बना लेते हैं, यहाँ ब्याज I one और यहाँ ब्याज आई टू कहलाएगी। फार्मूला लगाते हैं पी, पी में वैल्यू, मैं फार्मूला नहीं लिख रहा हूँ, आप लिखना, मैं सिर्फ वैल्यू डाल रहा हूँ। पी मल्टीप्लाई आर की वैल्यू मल्टीप्लाई टी अपॉन हंड्रेड, तो ये हो गया एट एक्स अपॉन हंड्रेड। कौन, पहला ब्याज। बाद वाला ब्याज निकालते हैं, पी एक्स है, आर इकतीस अपॉन चार है, इंटू Time वन ईयर है, upon P into R into T, upon में क्या आता है हंड्रेड, और ये नीचे चार और हंड्रेड के बीच में एक मल्टीप्लाई का साइन और लगाएं तो ये आ जाएगा इकतीस एक्स अपॉन चार सौ। अब क्वेश्चन क्या कह रहा था, क्वेश्चन कह रहा था इनकम घट गई साठ रुपये, और इनकम का मतलब क्या है, इनकम मतलब ब्याज घट गई साठ रुपये। ये वाली जो ब्याज थी ये पहली वाली ब्याज थी, ये कौन सी है, ये मोर वाली ब्याज है, ये ज़्यादा है, और ये बाद वाली ब्याज है, ये वाली ब्याज क्या थी, लेस थी। ऐसा क्वेश्चन ने बोला, घट गई थी ब्याज, तो यानी ये वाली घटी हुई ब्याज है और ये बढ़ी हुई ब्याज है। तो हम साठ रुपये दे रखे थे, वो कह रहा है कि ये जो ब्याज है ना ये साठ रुपये ज़्यादा है, पहली वाली ब्याज साठ रुपये मोर है, या ये बोल लो दूसरी वाली ब्याज साठ रुपये कम है, यानी दोनों के बीच का अंतर साठ रुपये है। तो आप क्या लिखोगे, according to question I one बड़ा था, आई टू छोटा था, दोनों का डिफरेंस, डिफरेंस का मतलब माइनस कितना है साठ रुपये। बड़ी वैल्यू पहले आती है तो I one पहले आएगा, I one minus I two is equal to साठ रुपये। I one क्या है, एट एक्स अपॉन सौ, और ये इकतीस एक्स अपॉन चार सौ इक्वल टू साठ। अब अगला वर्क क्या करेंगे, एलसीएम, सौ और चार सौ का एलसीएम चार सौ, सौ के टेल में चार सौ कितनी बार आएगा, चार सौ बार, चार, सॉरी चार बार आएगा, हंड्रेड फोर जा, फोर इंटू एट करेंगे थर्टी टू एक्स माइनस फोर हंड्रेड वन जा फोर हंड्रेड वन की थर्टी वन से करेंगे तो thirty one x equal to sixty. अगला वर्क थर्टी टू एक्स में से थर्टी वन एक्स गया तो one x upon four hundred equal to sixty. Four hundred इधर आ जाएगा तो वन एक्स रह जाएगा। वन एक्स को हम वन लिखेंगे ही नहीं, वन इंटू एक्स क्या होता है, एक्स ही होता है, तो बस एक्स लिखो। सिक्सटी इंटू फोर हंड्रेड, लास्ट की तीन ज़ीरो तो लास्ट में आ जाएंगी, सिक्स फोर जा हो जाएगा ट्वेंटी फोर, तो एक्स ट्वेंटी फोर थाउजेंड। ये एक्स क्या था, प्रिंसिपल। तो इन्होंने पूछा था व्हाट वाज हिज प्रिंसिपल, तो आप बोलेंगे कि प्रिंसिपल कितना था, ट्वेंटी फोर थाउजेंड रुपीज़। तो ये हो गया आपका फाइनल आंसर क्वेश्चन नंबर एटीन का। अब आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, question number nineteen. A part of sixty thousand was invested at twelve percent for five year. Part, part word का मतलब क्या होता है, हिस्सा। साठ हज़ार का एक हिस्सा, ए पार्ट, ए पार्ट का मतलब एक हिस्सा। तो हम बीच में एक लाइन खींचते हैं, टोटल मनी साठ हज़ार है और साठ हज़ार के साठ हज़ार रुपये एक बार में इन्वेस्ट नहीं करे गए, थोड़े थोड़े करके दो बार इन्वेस्ट करे गए। ए पार्ट मतलब पहला हिस्सा साठ हज़ार में से इन्वेस्ट किया गया बारह परसेंट पे, तो Rate ऑफ इंटरेस्ट बारह परसेंट, Time पाँच साल। कितने रुपीज़ इन्वेस्ट करें, इन्वेस्ट का मतलब क्या होता है, प्रिंसिपल। तो साठ हज़ार रुपये इन्वेस्ट एक इकट्ठे नहीं करे, थोड़े थोड़े करके दो बार बांटा गया था। तो मान लिया कि पहली बार जो प्रिंसिपल था वो एक्स रुपीज़ था, साठ हज़ार रुपये में से एक्स रुपीज़ निकाल के इन्वेस्ट कर दिए गए। ये तो फर्स्ट केस है, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं, एंड द रेस्ट, और जो बच गया, किस में बचा, सारे पैसे कितने थे, सारी मनी कितनी थी, साठ हज़ार रुपये। साठ हज़ार में से कितने ख़त्म हो चुके हैं, प्रिंसिपल एक्स, एक्स हम दे चुके हैं पहले कंडीशन में। अब दूसरी केस, दोबारा से कुछ, कुछ पैसे उधार बांटे गए, तो इस बार जो उधार बांटे गए हैं प्रिंसिपल, वो साठ हज़ार रुपये में से एक्स रुपीज़ कम है। क्यों एक्स रुपीज़ कम है? क्योंकि टोटल मनी साठ हज़ार थी और वो हमने दो हिस्सों में बांटी थी, एक बार एक्स रुपीज़ साठ हज़ार में से निकाल लिए, तो जो पैसे हम निकाल लेते हैं वो पैसे उसमें से कट जाते हैं। तो दूसरी बार जो है वो बचेंगे क्या, साठ हज़ार रुपये नहीं बचेंगे, साठ हज़ार में से एक्स रुपीज़ जो पिछली बार निकल गए थे वो हटा दिए हमने, तो इसलिए प्रिंसिपल दूसरे वाले में ये आया। अब Rate ऑफ इंटरेस्ट की बात करें, आर टेन परसेंट है, फोर ईयर्स क्या है, Time. तो दो कंडीशन है, ठीक है। और आगे बोल रहा है टोटल इंटरेस्ट इतना है, टोटल इंटरेस्ट, टोटल वर्ड से ही पता चल रहा है, टोटल का मतलब क्या होता है, प्लस, यानी एक इंटरेस्ट इसका बनाओ और एक इंटरेस्ट इसका बनाओ और दोनों को प्लस करके सत्ताईस हज़ार लो। ऐसा वो कह रहा है कि टोटल इंटरेस्ट ये है। तो चलो हम पहले आई वन बना लेते हैं। I one का formula P multiply R multiply T upon hundred, twelve five जा क्या होता है sixty x upon hundred. I two बना लेते हैं, पी आई टू का formula P अब प्रिंसिपल जो है ना वो यहाँ पर दो टर्म्स हैं, माइनस आ रहा है ना तो इसे ब्रैकेट में लेना वरना गलत हो जाएगा, क्योंकि ये साठ हज़ार नहीं है, साठ हज़ार माइनस एक्स है। तो पी की वैल्यू एक नंबर नहीं है, दो चीज़ दी थी, दो टर्म्स दिए थे, इसलिए हमें ब्रैकेट लेनी पड़ रही है। P multiply R multiply T upon hundred, ठीक है, एक ज़ीरो ऊपर की और एक ज़ीरो नीचे की कट जाएगी, इसमें भी काट लेंगे, एक ज़ीरो ऊपर और एक ज़ीरो नीचे, तो ये बचेगा सिक्स एक्स अपॉन टेन। और बात करें इधर की तो फोर और टेन को कट करने की जरूरत नहीं, ज़ीरो कटे तो काटो, अदरवाइज़ बाद में जाकर लास्ट में कट कर लेंगे, वैसे कैलकुलेशन डिफिकल्ट हो जाती है अगर हम इन्हें यहीं कट करने बैठ जाएं। अब आपको क्या करना है, ये फोर के मल्टीप्लाई इसमें भी करो और इसी फोर के मल्टीप्लाई इसमें भी करो, दोनों में करोगे, जो ये ब्रैकेट के बाहर है उसकी मल्टीप्लाई सबसे करेंगे। तो सिक्स फोर जा ट्वेंटी फोर, चार zero minus four x upon ten. अब यहाँ मिस्टेक क्या करते हैं बच्चे, इस ज़ीरो से इस ज़ीरो काट देते हैं, ये गलती ना करना। अगर यहाँ बीच में प्लस या माइनस आता है ना तो ऊपर नीचे ज़ीरो कट नहीं सकती। अगर यहाँ माइनस या प्लस ना होता, मल्टीप्लाई होता, तब आप ज़रूर कट कर सकते थे ये ज़ीरो, तो ये कट नहीं करेंगे, ध्यान रखेंगे। अब अगला बार क्या करें, ये तो आई टू आ गया और ये I one आ गया। क्वेश्चन ने कहा था कि टोटल इंटरेस्ट, क्वेश्चन ने कहा था टोटल इंटरेस्ट जो है वो सत्ताईस हज़ार है। अब टोटल इंटरेस्ट का मतलब क्या होता है, I one पहला वाला इंटरेस्ट प्लस दूसरा वाला इंटरेस्ट। पहले वाले में क्या डालेंगे सिक्स एक्स अपॉन टेन, दूसरे वाले में क्या डालेंगे two lakh forty thousand minus four x upon ten, equal में क्या है ट्वेंटी सेवन थाउजेंड। टेन और टेन का एलसीएम लेंगे तो टेन ही आएगा। टेन कितने जा टेन होता है, टेन वन जा टेन होता है, वन इंटू सिक्स एक्स करेंगे तो सिक्स एक्स। टेन कितने जा टेन होता है, वन जा, वन की ऊपर वालों से करेंगे तो वही आएगा जो लिखा हुआ है, वही लिख देते हैं सेम। इक्वल टू में क्या है ट्वेंटी सेवन थाउजेंड। ये टेन डिवाइड वाला इधर आ जाएगा मल्टीप्लाई में, तो हम यहाँ लिख देते हैं इक्वल में two seven four zero. Six x minus four x करेंगे तो ये आएगा two x plus two lakh forty thousand. ये टू लैख फोर्टी थाउजेंड इधर जाएगा तो two x is equal to two lakh seventy thousand minus two lakh forty thousand, तो ये हो जाएगा थर्टी थाउजेंड माइनस करके, और इधर क्या रह जाएगा टू एक्स। टू को डिवाइड में पहुँचाएंगे तो thirty thousand divide by two, तो एक्स की वैल्यू आ गई फिफ्टीन थाउजेंड रुपीज़। अब क्वेश्चन बढ़ते हैं, find the sum of money invested at each rate. Each, each का मतलब दोनों के दोनों रेट, रेट दो थे ना, देखो एक रेट था बारह परसेंट और दूसरा रेट था दस परसेंट। वो कह रहा है आप मनी इन्वेस्टेड फाइंड करो। फाइंड क्या करनी है, मनी इन्वेस्टेड। तो मनी इन्वेस्टेड किसे कहते हैं, सम ऑफ मनी को किसे कहते हैं, प्रिंसिपल को ही तो कहते हैं। वो कह रहा है कि फाइंड करो प्रिंसिपल।
कहाँ है प्रिंसिपल? एक प्रिंसिपल ये रहा जो कि बारह परसेंट के लिए था प्रिंसिपल, एक प्रिंसिपल ये है जो कि कितने परसेंट के लिए था, दस परसेंट के लिए। वो कह रहा है दोनों के दोनों, ईच का मतलब दोनों के दोनों प्रिंसिपल बताओ। तो फर्स्ट प्रिंसिपल क्या है, एक्स है, यानी कि पंद्रह हज़ार रुपये। ये पंद्रह हज़ार रुपये किस पर दिए गए थे, बारह परसेंट Rate पर, पंद्रह हज़ार रुपये। तो लिख दो यहाँ, एक प्रिंसिपल आया फिफ्टीन थाउजेंड एट ट्वेल्व परसेंट। दूसरा प्रिंसिपल क्या था, साठ हज़ार माइनस ये रहा, दूसरा प्रिंसिपल क्या था, साठ हज़ार माइनस एक्स, एक्स नहीं लिखेंगे, एक्स का आंसर लिखेंगे पंद्रह हज़ार। तो कितने रुपीज़ आए, पैंतालीस हज़ार। तो एक उधार जो था वो पंद्रह हज़ार था जो बारह परसेंट Rate पर दिया गया था, और दूसरा उधार दिया गया था पैंतालीस हज़ार रुपये का जो दिया गया था कितने Rate पर, दस परसेंट। तो आगे लिख देंगे एट टेन परसेंट। तो ये हो गया आपका फाइनल आंसर क्वेश्चन नंबर नाइनटीन का। अब आ जाते हैं नेक्स्ट पे, question number twenty, last question of this exercise. Twenty question में क्या कहा है, ए सम ऑफ two thousand one hundred, ये सम है तो सम किसे कहते हैं, प्रिंसिपल को कहते हैं। एक सम होता है प्लस, लेकिन यहाँ ये जो एक्सरसाइज चल रही है Simple Interest की, उसमें सम ऑफ मनी क्या होती है, प्रिंसिपल। तो ये प्रिंसिपल है कितना, two thousand one hundred, is lent out into two parts. ये तो वैसे ही है जैसे अभी पिछला वाला करा था, वो कह रहा है लेंट आउट, लेंट का मतलब उधार बांटा गया, लेकिन कैसे बांटा गया, इकट्ठा नहीं बांटा, दो हिस्सों में बांटा। तो मान लो इसे इरेज कर लेते हैं हम, ऐसे नहीं करेंगे, दो हिस्सों में बांटा गया है तो बीच में लाइन ड्रॉ करेंगे, यहाँ पर फर्स्ट केस, यहाँ पर सेकंड केस। फर्स्ट वाले में उधार कितना दिया गया पता नहीं, लेट कर लो, मान लो कि हमने एक्स रुपीज़ बांटे, किस में से निकाल कर बांटे, टोटल मनी इतनी पड़ी थी इक्कीस सौ रुपये, इक्कीस सौ रुपये में से कुछ रुपए फर्स्ट वाले में डाले गए, तो वो कुछ कितने थे, एक्स, और सेकंड वाले में बचे हुए, तो इक्कीस सौ रुपये में से एक्स रुपीज़ हटा दो क्योंकि वो खर्च हो चुके थे, तो ये दूसरी बार बांटे गए। Interest on one part at nine percent, percent है तो Rate है nine, for five year, time है फाइव ईयर। वो कह रहा है जो ब्याज है इतने परसेंट पे इज इक्वल, वो बराबर है ब्याज ऑन अदर वाले पे, जिसमें Rate ऑफ इंटरेस्ट क्या है twenty five upon four percent, ये मिक्स्ड था तो बदल लेंगे। Time क्या है चार साल। क्या बोला क्वेश्चन में, क्वेश्चन में बोला interest on one part is equal to interest on other part. साफ साफ वर्ड सेंटेंस पढ़ के पता चल रहा है वो कहना क्या चाह रहा है। वो कह रहा है जो पहला वाला इंटरेस्ट है वो बराबर है दूसरे वाले इंटरेस्ट के। तो आप I one इधर बनाओ, और आई टू इधर बनाओ और फिर दोनों को आपस में क्या ले लेना, इक्वल ले लेना। तो हम पहले आई वन बनाते हैं। आई वन का formula P into R into T upon hundred, तो ये आ जाएगा forty five x upon hundred. I two बनाएं, पी की वैल्यू इक्कीस सौ नहीं है, इक्कीस सौ माइनस एक्स है, दो टर्म आ रहे हैं। पिछले क्वेश्चन में ही मैंने बताया था कि ब्रैकेट कंपलसरी होती है अगर आपके दो टर्म आ जाएं तो। ये पी की वैल्यू मल्टीप्लाई आर की value twenty five upon four multiply T की वैल्यू अपॉन ए की खींच ले बड़ा सा, और नीचे क्या लगाएं हंड्रेड, हंड्रेड और फोर के बीच में क्या लगाना मल्टीप्लाई। इस फोर से इस फोर को कट कर दो। अब पच्चीस से ये भी कट कर लो, कितनी बार, चार बार, पच्चीस से चार बार कट जाएगा तो बचता क्या है आई टू का answer two one double zero minus x upon four. अब क्वेश्चन ने क्या कहा था, क्वेश्चन ने कहा था इंटरेस्ट इक्वल है, तो यहाँ लिख दो अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन, क्वेश्चन के मुताबिक आई वन और आई टू इक्वल है। आई वन के नीचे डालो forty five x upon hundred equal I two के नीचे डालो twenty one hundred minus x upon four. ये फोर इधर ले आओ और हंड्रेड इधर ले आओ और मल्टीप्लाई कर लो। तो हम मल्टीप्लाई करते हैं, फोर की फोर्टी फाइव एक्स से करेंगे तो फोर इंटू फोर्टी फाइव करेंगे तो वन एट्टी हो जाएगा। अब हंड्रेड की इन दोनों में करेंगे, दोनों में करनी है हंड्रेड की, तो टू वन डबल ज़ीरो पहले से था, हंड्रेड से करने पे दो ज़ीरो और आ जाएंगी, माइनस एक्स की भी करेंगे हंड्रेड से तो ये हो जाएगा हंड्रेड एक्स, ये हंड्रेड एक्स माइनस का इधर आ जाएगा तो प्लस हो जाएगा, तो one eighty x plus hundred x equal to one चार ज़ीरो। अगला वर्क क्या करना है, इन्हें आप जोड़ लो, तो जब आप इन्हें जोड़ोगे तो टू एट्टी एक्स बनेगा और यहाँ है टू वन फोर ज़ीरो। एक्स को अकेले बनाएंगे तो two one four zero upon two eighty, एक ज़ीरो ऊपर और एक ज़ीरो नीचे कट जाएगी। अब ट्वेंटी वन थाउजेंड है और नीचे है ट्वेंटी एट, अगर हम इन्हें कट करें सेवन के टेबल से, सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन, चार तीन ज़ीरो है और सेवन फोर जा ट्वेंटी एट। अब फोर से कट कर लें तो ये आपका थ्री थाउजेंड है, पूरा पूरा कट जाएगा। थ्री थाउजेंड डिवाइड बाय फोर अगर आप रफ में करोगे तो सेवन फिफ्टी आ जाएगा पूरा पूरा कट होके, x is equal to seven fifty. अब फाइंड क्या करना था, find the part lent out. Lent का मतलब उधार दिया गया नौ परसेंट पे, तो आपको बताना है कौन सी मनी उधार दी गई थी नौ परसेंट पे। पहली बात, जो उधार दिया जाता है वो क्या कहलाता है, प्रिंसिपल कहलाता है। तो वो हमसे कह रहा है प्रिंसिपल बताओ, कौन सा वाला, प्रिंसिपल एट नाइन परसेंट वाला बताओ। तो ये तो पच्चीस अपॉन चार परसेंट वाला था, ये प्रिंसिपल नहीं लेना, ये वाला लेना है नौ परसेंट वाला। तो नौ परसेंट वाला प्रिंसिपल क्या था, एक्स, और एक्स का आंसर है सेवन हंड्रेड फिफ्टी। तो ये हो गया आपका फाइनल आंसर क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी का। So now this exercise is over. I hope आज का पढ़ाया हुआ टॉपिक आप सबको समझ आ गया होगा। If you like my way of teaching then please like, comment और शेयर जरूर करें।